हाँ जी बच्चों, जैसा कि हमने टॉपिक स्टार्ट किया हुआ है question number three, question number three, explain the causes of behind law of demand. तो बच्चे आप अच्छे से इस चीज को तो समझ चुके हैं कि लॉ ऑफ डिमांड क्या है, डिमांड करने के प्रिंसिपल्स क्या हैं, उसके सिद्धांत क्या हैं। तो कोई भी कंज्यूमर, हम जब भी कभी डिमांड करते हैं तो आप अपने बिहेवियर को अगर ऑब्जर्व करें तो बिहेवियर कुछ इस तरीके का होता है कि किसी भी कमोडिटी की प्राइस जब इंक्रीज होती है तो उसकी क्वांटिटी डिमांडेड क्या हो जाती है, डिक्रीज होती है। और जिसकी प्राइस अगर डिक्रीज होती है तो उसकी क्वांटिटी डिमांडेड क्या होगी, इंक्रीज होगी। तो बच्चे प्राइस और क्वांटिटी डिमांडेड के बीच में इनवर्स रिलेशन होता है, नेगेटिव रिलेशन होता है। क्यों? क्योंकि अगर प्राइस बढ़ रहा है तो डिमांड कम होगा और प्राइस अगर कम हो रहा है तो डिमांड बढ़ेगा। तो प्राइस में जिस डायरेक्शन में चेंज आ रहा है, डिमांड में उसके अपोजिट डायरेक्शन में चेंज आ रहा है। इसलिए हम कहेंगे कि प्राइस और डिमांड के बीच में इनवर्स रिलेशन होता है। ये लॉ ऑफ डिमांड में हमने अच्छी तरीके से इसको क्लियर किया है। अब बच्चे लॉ ऑफ डिमांड तो ये होता है, लेकिन ऐसा क्यों होता है, क्या रीजन है, क्या, क्या रीजन है इसके पीछे कि जब प्राइस इंक्रीज होती है तो डिमांड डिक्रीज, और जब प्राइस डिक्रीज होती है तो लोग उसकी डिमांड बढ़ा देते हैं। ऐसा क्यों करते हैं लोग? तो उन रीजन में से रीजन नंबर टू पर हम आ गए हैं और रीजन नंबर टू हमारा है सब्स्टिट्यूशन इफेक्ट। बच्चे सब्स्टिट्यूट का मतलब होता है एक की जगह पर दूसरे पे रिप्लेस कर लेना, उसे हम क्या कहते हैं, सब्स्टिट्यूट करना, एक की जगह पर दूसरे को रिप्लेस कर देना। क्लियर है बच्चे? क्रिकेट में कोई प्लेयर इंजर्ड हो गया तो मैच से पहले तो हमने क्या करा, उसको उसके जगह पर दूसरे प्लेयर को खिला लिया, इसे कहते हैं सब्स्टिट्यूट करना। क्लियर है बच्चे, समझ रहे हैं आप? कहीं बाहर घूमने के लिए गए और टी के हैबिचुअल है हम, हम टी कंज्यूम करते हैं, बट वहां पे टी नहीं उस टाइम पे था, तो उस समय वहां पे कॉफी थी, तो हमने टी के जगह पर कॉफी कंज्यूम कर लिया। तो यहां पर क्या करा हमने, सब्स्टिट्यूट कर लिया। सब्स्टिट्यूट का मतलब होता है एक के जगह पर दूसरे को यूज में लाना। तो बच्चे सब्स्टिट्यूशन इफेक्ट क्या होता है जरा समझिएगा। बच्चे सब्स्टिट्यूशन इफेक्ट क्या होगा, फॉर एग्जांपल कोई एक कमोडिटी है एक्स, अगर मार्केट में इसकी प्राइस फॉल हो जाए, कम हो जाए, सस्ती हो जाए, तो कंज्यूमर के लिए वो अब और सस्ती लगे, लगने लगेगी दूसरे गुड्स के कंपैरिजन में।
अगर कोई एक कमोडिटी है और मार्केट में जाके पता लगता है कि इसकी प्राइस तो डिक्रीज हो गई है, कम हो गई है, तो फिर जब दूसरे से कंपेयर करेंगे ना तो ये और भी सस्ती लगेगी हमें दूसरे गुड्स के कंपेरेटिवली। मैं ये प्लान करके गया था, फॉर एग्जांपल मान लीजिए मैं ये प्लान करके गया था कि मैं, आ, बनाना भी लूँगा और मैं एप्पल भी लूँगा, मैं दो चीजें प्लान करके मार्केट में गया था। लेकिन जैसे ही मार्केट में मैं पहुँचा तो मैंने वहाँ पर देखा कि बनाना के प्राइस फॉल हो गए हैं। तो अब मैं एप्पल में जो पैसे लगाऊँगा उससे जितनी क्वांटिटी आएगी, बनाना में अगर मैंने वही पैसा लगा दिया तो बनाना में ज्यादा क्वांटिटी में ले पाऊँगा, अपनी ज्यादा नीड्स को फुलफिल कर पाऊँगा। तो प्राइस फॉल होने की वजह से रिलेटिवली ये एप्पल के कंपेरेटिवली काफी चीपर हो गया। तो अब मैंने क्या करा, जो एप्पल वाला प्राइस है वही मैंने बनाना पे, जो एप्पल के लिए बजट था मेरा, उस बजट को भी मैंने बनाना पे लगा दिया है। और बनाना की डिमांड क्या हुई, पहले कंपेरेटिवली बढ़ गई। क्यों? क्योंकि जो दूसरे पे लगना था हमारा बजट वो अब उस पे लग रहा है, सब्स्टिट्यूट हो गया है। हमारा बजट सब्स्टिट्यूट होकर के जो चीज रिलेटिवली चीपर थी उस पे चला गया। जब हमारा बजट उस पे चला जाएगा तो उसकी डिमांड क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी। क्लियर है बच्चे, समझ रहे हैं आप? तो अगर आप एग्जाम्पल में मैं लूँ एक कोक एंड पेप्सी का एग्जाम्पल, क्लियर है बच्चे? तो अब आप देखिए, अब लगभग लगभग सेम रेट पर दोनों होते हैं, लगभग लगभग दोनों सेम रेट पे होते हैं और टेस्ट पे कोई खास फर्क है नहीं। हम जनरली कोक पीते हैं, अगर कोक नहीं है तो फिर हम क-, हम पेप्सी कंज्यूम कर लेते हैं, जनरली ऐसा ही होता है। दो गुड्स है, मान लीजिए आप कोक के कंज्यूमर हैं और अगर आप कोक के कंज्यूमर हैं तो आपके लिए ओरिजिनल गुड्स क्या है, कोक है। क्लियर है बच्चे? और लोग, बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो पेप्सी के भी कंज्यूमर हैं। तो खैर आप और मैं जिसके कंज्यूमर हम उसकी बात करें तो बेटर है। हम बात करते हैं कोक की क्योंकि हम कोक के कंज्यूमर हैं। अब बच्चे हम कोक के कंज्यूमर हैं और कोक की प्राइस, कोक की प्राइस क्या हुई, कोक की प्राइस डिक्रीज हो गई है, कोक की प्राइस फॉल हो गई है, कोक की प्राइस गिर गई है। तो कोक की प्राइस जब गिर गई तो आप यहाँ देखेंगे कोई कंज्यूमर पेप्सी पीने आया है, वो देखिएगा कोक तो रिलेटिवली चीपर है, तो फिर पेप्सी क्योंकि उसको सेम लगभग लगभग टेस्ट, टेस्ट है दोनों में, एक दूसरे की जगह पर इनको सब्स्टिट्यूट हम कर सकते हैं, यूज में ला सकते हैं। तो पेप्सी पीने आया, देखते हैं कोक के प्राइस फॉल हो गया, कोक तो कंपेरेटिवली चीपर हो गया पेप्सी से, तो भाई क्यों पेप्सी पे वो पैसे लगाएगा, बोले चलो भैया कोक ही दे दो। तो कोक की डिमांड देखिए बढ़ गई है। इसके पीछे रीजन एक तो वो भी है कि उसकी प्राइस कम हुई तो कंज्यूमर ने उसकी डिमांड बढ़ाई, एक ये भी है कि दूसरे कंज्यूमर सब्स्टिट्यूट इफेक्ट पड़ा है, दूसरी चीज के जो बजट था वो इस पे सब्स्टिट्यूट हो रहा है। अब कंज्यूमर कोक पीने लग रहे हैं तो कोक के नंबर ऑफ कंज्यूमर बढ़ जाएँगे और कोक की डिमांड बढ़ जाएगी। क्लियर है?
तो यहाँ पर बच्चे explain the causes behind law of demand. तो सेकंड क्या है, सब्स्टिट्यूशन इफेक्ट। अगर ओरिजिनल गुड्स की प्राइस फॉल हो जाएगी तो ये रिलेटिवली, ये कंपेटिवली अपने सब्स्टिट्यूट्स के ये चीपर हो जाएगी और इस पे कंज्यूमर अपने जो है बजट को ट्रांसफर कर देंगे और फिर इससे क्या होगा, इसकी डिमांड बढ़ जाएगी। तो प्राइस कम हुई तो डिमांड बढ़ गई, क्यों? क्योंकि सब्स्टिट्यूशन इफेक्ट पड़ा है। अब बच्चे आप देखें सब्स्टिट्यूशन इफेक्ट पे, substitution effect, substitution effect refers to a substituting one commodity in place of each other when it's become relatively cheaper. मैं रिपीट कर देता हूं, substitute, uh, substitution effect refers to substituting one commodity in place of each other when it's becomes relatively cheaper when price of the given commodity. तो सब्स्टिट्यूशन के बारे में क्या कह रहा है कि ज-, वो गुड्स जो एक दूसरे के जगह पर हम, जिसको हम रिप्लेस कर सकते हैं जब वो सस्ता बन जाता है तब। तो substitution effect refers to a substituting one commodity in place of each other when it's become relatively cheaper. When price of the given commodity falls, it becomes relatively cheaper as compared to its substitute. For example, if price of given commodity falls with no change in price of its substitute, say Coke, then Pepsi will become relatively cheaper and will be substituted for Coke. Demand for Pepsi will rise. बात करते हैं पेप्सी की। इसमें पेप्सी के बारे में बात कर रहा है कि पेप्सी हमारी ओरिजिनल गुड्स है, हम पेप्सी के कंज्यूमर हैं, मैं पेप्सी कंज्यूमर हूं। पेप्सी की प्राइस अगर फॉल हो जाएगी तो फिर कोक के कंज्यूमर के लिए पेप्सी कंपेटिवली चीपर लगेगा, देन वो सब्स्टिट्यूट हो जाएँगे, अपने बजट को यहाँ पर ट्रांसफर कर देंगे एंड पेप्सी की डिमांड क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी। तो यहाँ पर पेप्सी को फोकस किया गया तो पेप्सी हमारा यहाँ पर ओरिजिनल गुड्स हो गया और कोक सब्स्टिट्यूट हो गया। क्लियर है? तो पेप्सी की प्राइस फॉल होगी तो कोक के कंज्यूमर पेप्सी की तरफ आकर के इससे पेप्सी की डिमांड बढ़ जाएगी। इसको हम बोलते हैं सब्स्टिट्यूशन इफेक्ट। क्लियर है बच्चे? तो पॉइंट नंबर 2 क्लियर से बच्चे को, सब्स्टिट्यूशन इफेक्ट। हाँ जी बच्चों, अब हम जो हमारा क्वेश्चन नंबर 3 कंटिन्यू है, explain the causes behind law of demand, इसके अब हम आंसर पे पॉइंट नंबर 3 पे आ गए हैं। थर्ड आंसर देखिएगा क्या है, है इनकम इफेक्ट। अब बच्चे इस income effect law of demand मतलब किसी भी कमोडिटी की प्राइस जब इंक्रीज होती है तो उसकी डिमांड डिक्रीज हो जाती है, और जब प्राइस डिक्रीज होती है तो डिमांड इंक्रीज हो जाती है।
प्राइस जिस डायरेक्शन में मूव कर रहा है डिमांड उसके इनवर्स डायरेक्शन में मूव कर रहा है। तो यहाँ कहेंगे प्राइस और डिमांड के बीच में इनवर्स रिलेशन होता है और इसी कॉन्सेप्ट को लॉ ऑफ डिमांड कहते हैं। तो क्वेश्चन हमारा यही है कि लॉ ऑफ डिमांड क्यों अप्लाई होता है, इसके पीछे रीजन क्या है। मतलब प्राइस इंक्रीज होने पर हम क्यों डिमांड डिक्रीज कर देते हैं या प्राइस डिक्रीज होने पर हम क्यों डिमांड को इंक्रीज कर देते हैं, इसके पीछे क्या रीजन है। तो अब तक हम दो रीजन पढ़ चुके हैं, क्लियर है बच्चे। अब हम रीजन नंबर थ्री पर आ चुके हैं, इनकम इफेक्ट। अब आप इस इनकम इफेक्ट को पढ़ने से पहले आपको दो चीजों को समझना होगा। इनकम के बारे में आपको समझना होगा बच्चे, इनकम दो तरीके के होते हैं, एक तो मनी इनकम होगा और एक रियल इनकम होता है। इनकम कितने तरीके के होते हैं? इनकम दो तरीके के होते हैं। तो इसको जरा समझिए आप। तो यहां पर आप देखें, इनकम दो तरीके के होते हैं। इनकम दो तरीके के होंगे बच्चे आपका। एक इनकम तो आपका मनी इनकम होता है और एक इनकम आपका रियल इनकम होता है। दो तरीके के इनकम होते हैं। अब बच्चे मनी इनकम क्या होता है? जो आप अर्न करते हैं ये आपकी मनी इनकम है। फॉर एग्जाम्पल मेरे पास में दस रुपए का नोट है तो ये मेरी मनी इनकम है। फाइव थाउजेंड रुपीज सैलरी है तो ये मेरी मनी इनकम है। टेन थाउजेंड रुपीज मेरी सैलरी है, ये मेरी मनी इनकम है। जो मैं अर्न करता हूं ये मेरी मनी इनकम है। और रियल इनकम क्या होता है? किसी भी कमोडिटी को परचेस करने की कैपेसिटी, क्लियर है? परचेसिंग पावर भी कहते हैं इसको। तो जो आपकी परचेसिंग पावर होती है, जो खरीदने की जो क्षमता होती है, इसको हम बोलते हैं रियल इनकम। क्लियर है बच्चे? अब आप देखिए एक एग्जांपल जरा समझिएगा। कभी आप अपने एक पैसा, आपको पता है ये चीज इतने रुपए का है, कंफर्म है ये चीज इतने रुपए में आएगी। आप वो रुपए लेकर के गए मार्केट में और उसके रेट हो गए डाउन, सस्ते हो गए वो, तो अब उतने रुपए में उतनी ही क्वांटिटी आएगी या ज्यादा क्वांटिटी आएगी? रिपीट कर रहा हूं फिर से, जरा ध्यान से सुनेंगे कि आपने पहले ही आपको पता था कि जी ये इतने रुपए में इतनी क्वांटिटी आती है और उस हिसाब से आप वो रुपए लेके मार्केट में गए। लेकिन जब आप मार्केट में गए तो वहां जाकर के आपको पता लगा कि इसके रेट क्या हुए, डिक्रीज हो गए, रेट क्या हो गए, कम हो गए। तो उतने रुपए खर्च करोगे पहले जितना, तो क्वांटिटी पहले जितनी आएगी पहले से ज्यादा आएगी, पहले से ज्यादा आएगी। इट मींस आपका परचेसिंग पावर बढ़ गया है। इसका क्या मतलब है बच्चे? इसका मतलब क्या है, आपका परचेसिंग पावर जो है वो क्लियर है बच्चे? तो इसका क्या मीनिंग होगा कि आपका परचेसिंग पावर बढ़ गया है। क्लियर है बच्चे? कोई डाउट किसी बच्चे को? तो आपका परचेसिंग पावर जो है वो, वो बढ़ गया है।
क्लियर है बच्चे? तो आपका जो परचेसिंग पावर होता है ना, उसको हम रियल इनकम कहते हैं। क्लियर है? तो अब आप यहाँ देखें, एक एग्जांपल के थ्रू आप समझें कि किसी भी कमोडिटी के जब प्राइस फॉल हो जाए, आप एक बजट लेकर के गए मार्केट में कि मैं एप्पल वन केजी एप्पल इतने रुपए का आता, इतने रुपए लेकर गए, मार्केट में पहुँचे तो एप्पल के रेट डाउन हो गए। अब उतने रुपए अगर आप उस पर खर्च करते हो तो एप्पल की उतनी क्वांटिटी नहीं आएगी, ज्यादा क्वांटिटी आएगी। तो ज्यादा क्वांटिटी के पीछे रिस्पॉन्सिबल क्या है? आपकी सैलरी तो नहीं बढ़ गई, आपके पॉकेट में ज्यादा पैसा तो नहीं आ गया, आपकी परचेसिंग पावर बढ़ गई है, खरीदने की कैपेसिटी बढ़ गई है। तो यहाँ पर क्या हुआ, प्राइस फॉल होने से क्या हुआ, आपकी रियल इनकम बढ़ गई है। मेरी बात समझ रहे हैं? मैं रिपीट करता हूँ, आप मार्केट में एप्पल लेने गए, फिफ्टी रुपीज पर केजी एप्पल है फॉर एग्जाम्पल, पचास रुपए का एक किलो एप्पल है और पचास रुपए लेकर के आप मार्केट में गए एप्पल लेने, वहाँ पहुँचे, वहाँ पता लगा कि एप्पल ट्वेंटी फाइव रुपीज पर केजी है। तो आप पचास रुपए खर्च करेंगे तो वन केजी ही आएगा या आप टू केजी आएगा? टू केजी आएगा। तो अब आपकी जो क्वांटिटी बढ़ गई है एप्पल की डिमांड जो आपने बढ़ा दी है, ये कैसे? आपका पचास रुपए तो उतना ही है जेब में जितना पहले लेकर आए थे, बस इस बार क्या हुआ, प्राइस फॉल होने की वजह से आपकी परचेसिंग पावर बढ़ गई है। तो परचेसिंग पावर बढ़ने की वजह से आपने ज्यादा क्वांटिटी बाय कर लिया, वन केजी मोर आपने बाय कर लिया है। तो किसी भी कमोडिटी की प्राइस जब फॉल होती है तो एक कंज्यूमर की जो रियल इनकम होती है वो बढ़ जाती है, परचेसिंग पावर बढ़ जाती है, जिसकी वजह से वो ज्यादा क्वांटिटी को बाय कर सकता है। तो वो डिमांड उसकी ज्यादा क्वांटिटी बाय करेगा तो डिमांड उसकी इंक्रीज हो गई। तो प्राइस डिक्रीज होने से कमोडिटी की डिमांड इंक्रीज हो जाती है। क्यों? क्योंकि उसकी परचेसिंग पावर बढ़ जाती है कंज्यूमर को उसको बाय करने की, इसको कहते हैं हम रियल इनकम बढ़ जाती है। तो किसी भी कमोडिटी की जब प्राइस फॉल होगी तो कंज्यूमर की purchasing power, it means real income increase हो जाएगी, वो ज्यादा उसको बाय कर सकता है अब, तो वो ज्यादा क्वांटिटी की बाय करेगा जिससे डिमांड उसकी बढ़ जाएगी। तो प्राइस डिक्रीज हुई तो डिमांड क्या हुआ, इंक्रीज हुई। और ऐसे ही बच्चे अगर प्राइस इंक्रीज हो जाए तो उतने बजट में मैं उतना सामान नहीं ले पाऊँगा, मेरी परचेसिंग पावर कम हो जाएगी, तो अब मैं कम क्वांटिटी बाय कर पाऊँगा, तो मेरी डिमांड क्या हो जाएगी, डिक्रीज हो जाएगी। तो परचेसिंग पावर पे भी डिपेंड करता है ये चीजें। तो इनकम इफेक्ट्स, इनकम इफेक्ट्स का किस तरीके की इनकम की बात कर रहे हैं यहाँ पर, यहाँ पर रियल इनकम की बात कर रहे हैं। क्लियर है? Income effects, income effects refers to effects on demand When real income of the consumer change due to change in price of the given commodity. जब कंज्यूमर के रियल इनकम में, परचेसिंग पावर में चेंज आ जाता है। क्यों चेंज आ रहा है परचेसिंग पावर में? क्योंकि उसकी प्राइस में चेंज आ रहा है। अगर प्राइस कम हो जाए तो परचेसिंग पावर ज्यादा हो जाएगी और प्राइस अगर बढ़ जाए तो परचेसिंग पावर कम हो जाएगी। तो क्या है बच्चे यहां पर, income effects refers to effects on demand when real income of the consumer change due to change in price of the given commodity. When price of given commodity falls, जब किसी भी गिवन कमोडिटी की प्राइस फॉल हो जाएगी, it increase the purchasing power, it means real income. जब किसी भी कमोडिटी की प्राइस फॉल होगी तो वो क्या करेगा, वो उसकी परचेसिंग पावर को बढ़ा देगा। When price of given commodity falls, it increases the purchasing power, it means real income of the consumer. As a result, he can purchase more of the given commodity with the same money income. वो उतने ही मनी इनकम में, उतने ही बजट में अब ज्यादा कमोडिटी को बाय कर सकता है। For example, suppose Isha buys 4 chocolate at 10 rupees each. 4 chocolate buy करती है और एक चॉकलेट कितने का, 10 रुपीज ईच है। With the pocket money of rate 40 rupees. तो ईशा के पास में पॉकेट मनी क्या है, ईशा के पास में पॉकेट मनी क्या है, 40 रुपीज, और 10 रुपए का एक चॉकलेट है तो 4 चॉकलेट वो बाय करती है। If price of chocolate falls to 8 rupees, अगर 8 रुपए की प्राइस हो जाए, then with the same money income, same pocket money 40 रुपए से ईशा कैन बाय 5 चॉकलेट। अगर 8 रुपए का हो जाएगा तो 40 रुपए में 5 चॉकलेट बाय कर पाएगी, due to an increase in the her real income, क्योंकि उसकी परचेसिंग पावर अब बढ़ गई है। क्लियर है बच्चे? तो अब आप देखिए प्राइस इफेक्ट, प्राइस में चेंज होने का क्या-क्या इफेक्ट पड़ता है। अगर किसी भी कमोडिटी की प्राइस कम हुई है तो दो इस, इसके डिमांड बढ़ने के पीछे दो रीजंस अभी मैं क्लियर कर देता हूं आपको। प्राइस कम हुई है, एक तो यह है कि मेरी परचेसिंग पावर बढ़ गई है, मेरी खरीदने की शक्ति बढ़ गई है, मेरी रियल इनकम बढ़ गई है, आप कह सकते हैं इसको, तो मैं इसको ज्यादा क्वांटिटी बाय करूंगा, डिमांड बढ़ेगी। बट यहीं तक नहीं रुकेगी, एक ये भी रीजन होगा, मैं साथ-साथ दूसरी चीज भी लेने के लिए मार्केट में आया था, बट देख रहा हूं अरे ये तो कंपेरेटिवली चीपर है, तो मैंने उसका पैसा भी, उसका बजट भी यहां शिफ्ट कर दिया, डिमांड इसकी और बढ़ गई। अब देखिए मैं 50 रुपीज का फॉर एग्जांपल मैं 1 केजी एप्पल लेने गया, मार्केट में पहुंचा तो 25 रुपए का एप्पल है, तो 50 रुपए खर्च करूंगा तो 2 केजी एप्पल आएगा, बट 2 केजी एप्पल नहीं लिया मैंने, मैंने 3 केजी ले लिया। कैसे? एक तो मेरे मनी इनकम नहीं, मेरी रियल इनकम, मेरी परचेसिंग पावर बढ़ गई, अब मैं उतने ही बजट में सेम मनी इनकम में पचास रुपए में दो केजी ले सकता हूं। एक तो ये रीजन रहा, और एक मैं दूसरा सामान लेने के लिए गया था, ये सस्ता लगा, मैंने वो पैसा भी इस पे लगा दिया, तो सब्स्टिट्यूट करने की वजह से मैंने वन केजी और ले लिया, दूसरे का बजट ट्रांसफर कर दिया। मैं तीन किलो लेके जा रहा हूं, एक किलो सोच के आया था, तीन किलो लेके जा रहा हूं। क्यों? वन केजी तो इसका जो मैंने बढ़ाया वो क्यों? वो मेरी रियल इनकम बढ़ने की वजह से मैं इसको ज्यादा ले पाया, एंड वन केजी और मैं एक्स्ट्रा ले पाया, क्यों? सब्स्टिट्यूट कर दिया मैंने, सब्स्टिट्यूशन इफेक्ट कर दिया मैंने। तो प्राइस में चेंज आने से दो तरीके के चेंजेस आते हैं, इसकी वजह से डिमांड बढ़ जाती है। तो प्राइस इफेक्ट इक्वल्स टू एक तो इनकम इफेक्ट, एक तो रियल इनकम बढ़ जाती है। मैं फिर से रिपीट करता हूं बच्चे, आपको जरा ध्यान सुनिएगा। पचास रुपए, फिफ्टी रुपीज पर केजी एप्पल है, और मैं फिफ्टी रुपीज लेकर के मार्केट में पहुंचा, बट मार्केट में पता लगा अब वो कम हो गया, प्राइस डिक्रीज हो गया, ट्वेंटी फाइव रुपीज पर केजी है। तो पचास रुपए दूंगा तो मेरे को दो केजी एप्पल मिलेगा, बट मैं दो केजी नहीं ले रहा, मैं तीन केजी ले रहा हूं। एक तो मेरी रियल इनकम बढ़ने की वजह से, रियल इनकम बढ़ने की वजह से एक केजी एक्स्ट्रा लिया मैंने, वो तो आएगा ही आएगा। एक सोच रहा हूं यार वो क्या लो इतना महंगा, ये बहुत सस्ता मिला, चलो यही ले लेते हैं। तो सब्स्टिट्यूट कर दिया मैंने, आपको वहां पर वन केजी और एक्स्ट्रा ले लिया, तो थ्री केजी लेकर जा रहा हूं, वन केजी एक्स्ट्रा ले पाया मेरे रियल इनकम बढ़ने की वजह से, एंड वन केजी एक्स्ट्रा ले पाया मैं सब्स्टिट्यूशन इफेक्ट की वजह से। तो प्राइस का इफेक्ट क्या पड़ा, उस प्राइस का इफेक्ट, प्राइस फॉल होने का क्या इफेक्ट पड़ा, एक तो उस पर इनकम इफेक्ट पड़ा, मेरे रियल इनकम बढ़ी, और दूसरा सब्स्टिट्यूशन इफेक्ट पड़ा। तो आपका प्राइस इफेक्ट क्या होता है, price effect equals to income effect plus substitution effect. तो price effect equals to income effect plus substitution effect. Clear है बच्चे? तो आइए जरा पढ़ लेते हैं एक बार इसको, एक बार और एक बार और गो थ्रू हो जाते हैं। Income effects, income effects refer to effects on demand when real income of the consumer change due to, due to change in price of the given commodity. When price of given commodity falls, it increases the purchasing power, real income of the consumer. As a result, he can purchase more of the given commodity with the same money income. For example, suppose Isha buys 4 chocolates at rate 10 rupees each with the pocket money of 40 rupees. If price of chocolate falls to 8 rupees each, then with the same money income, Isha can buy four, 5 chocolates due to an increase in her real income, and price effect equals to income effect plus substitution effect. Clear है बच्चे? अच्छे से समझ में आ गया? एक एक चीज समझ में आ गया? लर्न करने में ज्यादा प्रॉब्लम आपको नहीं होनी चाहिए। क्लियर है?
हाँ जी बच्चों, तो क्वेश्चन नंबर 3, explain the causes behind law of demand, उसमें हम पॉइंट नंबर 4 पर आ गए हैं। तो पॉइंट नंबर 4 क्या है हमारा बच्चे? पॉइंट नंबर 4 है एडिशनल कस्टमर। बच्चे जब किसी भी कमोडिटी की जब प्राइस फॉल होती है, डिक्रीज होती है, तो कोई भी कमोडिटी एक इस पोजीशन में रहती है कि वो कुछ कस्टमर की रेंज में तो आते हैं, उनके बजट में तो आते हैं, बट कुछ कंज्यूमर ऐसे होते हैं जो उनके रेंज से बाहर होते हैं। लेकिन जैसे ही प्राइस फॉल होती है तो वो कुछ कंज्यूमर के बजट में आ जाते हैं, कुछ कंज्यूमर के रेंज में आने लग जाते हैं जो पहले नहीं आते थे। तो अब क्या होते हैं कि उसमें न्यू कंज्यूमर भी अब उसको बाय करने लग जाते हैं। फॉर एग्जाम्पल मान, फॉर एग्जाम्पल मान लीजिए कि कई बार ऐसा होता है कि जो बिलो द पॉवर्टी लाइन है या जो काफी गरीब लोग हैं, वो फ्रूट्स वगैरह का बजट उनका नहीं रहता है, तो फ्रूट्स वगैरह वो नहीं कंज्यूम करते हैं। लेकिन जब फ्रूट्स के रेट काफी नीचे आ जाए, काफी सस्ते हो जाएं, तो जब वो उनके बजट में आ जाता है तो वो लोग भी उनको कंज्यूम करने लग जाते हैं। तो इससे क्या होता है, जो फ्रूट्स के पहले कंज्यूमर थे उसमें अब न्यू कस्टमर ऐड हो रहे हैं, तो उससे उसकी डिमांड बढ़ेगी और इसके साथ साथ जो पुराने कस्टमर थे उसके, वो उसकी डिमांड बढ़ा ही रहे हैं, तो ऑल ओवर इसकी डिमांड बढ़ेगी। तो किसी भी कमोडिटी की जब प्राइस फॉल होती है तो वो कुछ कंज्यूमर की रेंज में आ जाते हैं जो पहले नहीं आया करते थे, तो अब कुछ और कंज्यूमर, अब न्यू कंज्यूमर उसको बाय करने लग जाते हैं, उनके बजट में आ जाता है, जिससे नंबर ऑफ कंज्यूमर बढ़ जाते हैं और उसकी डिमांड बढ़ जाती है। इसलिए कहते हैं कि प्राइस फॉल होने पर डिमांड बढ़ती है। अगर प्राइस इंक्रीज हो जाए तो जो अभी अगर मेरे रेंज में आ भी रहा है तो प्राइस बढ़ने से मे भी हो सकता है कि मेरे रेंज से बाहर चला जाए, तो फिर मैं यहां पर कंज्यूमर, नंबर ऑफ कंज्यूमर कम हो जाएंगे और डिमांड क्या हो जाएगी इसकी कम हो जाएंगी। तो प्राइस बढ़ने से डिमांड कम हो रही है, इसी को तो लॉ ऑफ डिमांड कहते हैं। प्राइस डिक्रीज से डिमांड इंक्रीज और प्राइस इंक्रीज से डिमांड डिक्रीज। क्लियर है बच्चे? तो यहां पर आप देखें additional customer, when price of a given commodity falls, many new consumer who were not in a position to buy it earlier due to its high price starts purchasing it. तो क्या कह रहा है बच्चे, जैसे किसी कमोडिटी की प्राइस कम हो जाती है तो वो कस्टमर जो इसको पहले नहीं हाई प्राइस पर बाय कर पा रहे थे, लेकिन अब उसको वो बाय करने लग जाएंगे। रिपीट करते हैं, additional customer, when price of a commodity falls, many new Consumer who were not in a position to buy it earlier due to its high price now starts purchasing it. In additional, in addition to new customer, old consumer of the commodity start demanding more due to its reduced price. तो यही है, किसी कमोडिटी की प्राइस जब कम हो जाती है तो अब वो कुछ कंज्यूमर के रेंज में आ जाते हैं और वो कंज्यूमर उसको बाय करने लग जाते हैं। देन उसके नंबर ऑफ कंज्यूमर बढ़ने से डिमांड बढ़ जाती है, तो प्राइस फॉल होने पे डिमांड बढ़ रही है, इसी को हम बोलते हैं लॉ ऑफ डिमांड। एग्जाम्पल चीजों को समझते हैं। For example, if price of ice cream family pack falls 100 rupees to 50 rupees per pack, then many consumer who were then many consumer who were who were not in a position to afford the ice cream can now buy it with decrease in its price. Clear है बच्चे? तो देखेंगे, for example, if price of ice cream family pack falls rate 100 rupees to 50 rupees per pack, then many consumer who were not in a position to afford the ice cream can now buy it with decrease in the its price. Moreover, the old customers of ice cream can now consume more. As a result, total demand is increases. Total demand increases. Clear है बच्चे? समझ गए? हाँ जी बच्चों, तो question number 3, explain the causes behind law of demand. इस पे हम अब इसके एक्सप्लेनेशन पे कि जो लॉ ऑफ डिमांड होता है, जब प्राइस इंक्रीज होती है तो किसी भी कमोडिटी की डिमांड डिक्रीज होगी, और जब प्राइस डिक्रीज होगी उसकी डिमांड इंक्रीज होगी। ये कंज्यूमर का बिहेवियर होता है, इसको लॉ ऑफ डिमांड कहते हैं। प्राइस और डिमांड के बीच में इनवर्स रिलेशन होता है, ये हमने पढ़ा। बट इसके पीछे रीजन क्या है, तो हम रीजन पढ़ते हुए अब हम फिफ्थ पॉइंट पर आ चुके हैं, डिफरेंट यूजेस। तो बच्चे हमारे आसपास कुछ कमोडिटीज ऐसी होती हैं जिसकी डिफरेंट यूजेस होती हैं, जिसके मल्टीपल्स यूजेस होती हैं, जिसके अल्टरनेट यूजेस होते हैं, जिसके बहुत सारे यूजेस होते हैं। फॉर एग्जाम्पल, मैं कुछ एग्जाम्पल लूं तो इलेक्ट्रिसिटी, तो इलेक्ट्रिसिटी के बहुत ज्यादा यूजेस हैं। उसका आप देखिए मिक्सर में भी यूज कर सकते हैं, उसका फैन में भी यूज कर लेते हैं, रेफ्रिजरेटर में भी उसका हम यूज कर लेते हैं। तो हम इलेक्ट्रिसिटी का यूज हम बहुत जगह पर कर सकते हैं। उसी तरीके से और मैं एक और एग्जांपल लूं, मिल्क। तो डिफरेंट यूजेस का मतलब हो गया जिसका अलग-अलग जगह पर, बहुत जगहों पर इसका इस्तेमाल है। मिल्क देखेंगे तो मिल्क आपका पनीर में भी इसका इस्तेमाल है, मिठाई में भी इसको यूज कर सकते हैं, अलग अलग जगह पर हम यहाँ पर मिल्क को यूज कर सकते हैं। पीने में इसको यूज कर सकते हैं हम मिल्क को, और स्वीट्स में बहुत तरह की स्वीट्स हम बना सकते हैं इसको, बटर में यूज कर सकते हैं मिल्क को। तो कुछ कमोडिटीज ऐसी होती हैं जिसके डिफरेंट यूजेस होते हैं। तो जैसे इसके इलेक्ट्रिसिटी, मिल्क, ये कुछ एग्जांपल लिया है। जैसे इसके प्राइस इंक्रीज हो जाए, कीमत बढ़ जाए, तो एज अ कंज्यूमर हम क्या करते हैं, इसको, इसका यूज हम जो ज्यादा यूज नहीं है, LIKE sweets, LIKE butter, LIKE cheese, थोड़ा यहां से हम इनको जो ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है यहां से हम इसको अवॉइड कर देंगे अगर मिल्क बढ़ जाए, और सिर्फ उसका यूज हम कहां करने जाएंगे, सिर्फ पीने में या फिर चाय में, टी में। तो बच्चे ऐसी चीजों का जिसके मल्टीपल्स यूजेस होते हैं, अगर प्राइस बढ़ जाए तो जो ज्यादा, ज्यादा नेसेसरी नहीं है हमारे लिए, उन सबसे उसकी डिमांड को क्या कर देंगे, कम कर देंगे, और ऑल ओवर डिमांड क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। और जैसे ही प्राइस फॉल हो जाए, कम हो जाए, तो देखिए फिर हम स्वीट्स बनाने लग जाएंगे, बटर, दही जमाने लग जाएंगे। अगर मिल्क है, प्राइस कम हो जाए तो वो जो हमारे लिए ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं थी पहले, अब हम उसका यूज वहां तक भी कर रहे हैं, तो ऑल ओवर डिमांड क्या हुई, बढ़ गई। तो लॉ ऑफ डिमांड यही तो कहता है कि प्राइस इंक्रीज होगी तो डिमांड कम और प्राइस डिक्रीज होगी तो डिमांड ज्यादा। तो ये लॉ ऑफ डिमांड अप्लाई हो रहा है, क्यों? क्योंकि इसके मल्टीपल्स यूजेस हैं। अगर प्राइस बढ़ रही है तो सिर्फ नेसेसरी जो हमारी नीड्स है, जो बहुत इंपॉर्टेंट नीड्स है, उसी को फुलफिल करेंगे, बाकी जगह से डिमांड सेक्रीफाइस कर देंगे। और जैसे प्राइस फॉल हो जाएगा तो जो ज्यादा नेसेसरी नहीं भी है वहां भी डिमांड करेंगे, डिमांड बढ़ जाएगी। तो जब प्राइस इंक्रीज हो रही है तो डिमांड कम कर रहे हैं, और जब प्राइस डिक्रीज हो रही है तो डिमांड ज्यादा कर रहे हैं। क्लियर है बच्चे? तो आइए जरा पढ़ते हैं different uses. Some commodities like milk, electricity etcetera have several uses, multiples of uses, some of which are more important than the others. कुछ बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, कुछ ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं होते हैं। When price of a such a good say milk increase, its uses get restricted. इसके यूजेस कुछ हद तक बंद हो जाएंगे अगर प्राइस बढ़ जाएगा to the most important purpose and demand for the less clear and important uses like cheese, butter gets reduced. However, when the price of such commodity decrease, the commodity is put to use whether important or not. जब प्राइस डिक्रीज हो जाएगी तो उसको हम यूज करेंगे, चाहे वो हमारे लिए इंपॉर्टेंट है या नहीं है। तो ऐसे गुड्स जिसके मल्टीपल यूजेस हैं, सेवरल यूजेस हैं, प्राइस अगर बढ़ जाए तो जो इंपॉर्टेंट है सिर्फ हम वहीं तक उसका यूजेस रखते हैं, तो डिमांड कम हो जाती है।
और जब प्राइस कम होती है तो उसके हम यूजेस को, वो हमारे लिए इंपॉर्टेंट है या नहीं है, अपने यूजेस को बढ़ा देते हैं तो डिमांड बढ़ जाती है। और लॉ ऑफ डिमांड यही कहता है, प्राइस इंक्रीज तो demand decrease and price decrease तो डिमांड इंक्रीज। तो बच्चे ये क्या था आपका, ये आपका लॉ ऑफ डिमांड को एप्लीकेबल करवाने के लिए जो रीजंस है, जो कॉजेस हैं, वो हमने अब अभी तक पढ़े हैं। यहां तक हमने कंप्लीट कर लिया है क्वेश्चन नंबर 3 को।